Good morning students. बच्चों, आज हम लोग आप लोग का lesson two parts of a computer class two का हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है? तो हम लोग उसको पढ़ते हैं। यहाँ पे दिया है in this chapter we will learn. बोला कि इन चैप इस चैप्टर में हम लोग क्या क्या लर्न करेंगे, मॉनिटर के बारे में, कीबोर्ड के बारे में, सीपीयू क्या होता है, स्पीकर क्या होता है, माउस क्या होता है, यूपीएस क्या होता है, ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है? तो पढ़ते हैं, देखते हैं क्या दिया है। दिया है a computer has many part. Computer का बहुत सारा पार्ट्स होता है। Some of them are necessary for the computer to work. क्या ये सारी चीज़ें ज़रूरी है जिसे क्या करे Computer वर्क कर सके। We connect these part to make the computer. इन सारे पार्ट्स को हम क्या करते हैं Computer से कनेक्ट करते हैं। Let us know about these computer parts. आइए हम लोग इस Computer पार्ट्स के बारे में जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या नो इट में क्या लिखा हुआ है, a computer has four main parts. Computer का चार मेन पार्ट्स होते हैं, कौन कौन से? Monitor, CPU, keyboard and mouse, ठीक है। मॉनिटर, अब मॉनिटर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, मॉनिटर क्या होता है। A monitor is a visual display unit. Monitor क्या होता है? एक विजुअल डिस्प्ले यूनिट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं V D U. A monitor is an output device. Monitor क्या है? आउटपुट डिवाइस है that display all the work done. जो क्या करता है, जो डिस्प्ले पर ये होता है डिस्प्ले जो ऊपर वाला है, क्या करता है, वर्क डन करता है, वर्क कार्य करता है। वी कैन वॉच मूवी, इस पर हम लोग क्या कर सकते हैं, मूवीज वॉच कर सकते हैं एंड कार्टून्स, कार्टून भी वॉच कर सकते हैं and read text on the monitor. और मॉनिटर पर कुछ मैसेज भी रहे तो उसको हम लोग पढ़ सकते हैं। A monitor looks like a television. Monitor कैसे दिखता है? लुक लाइक अ टेलीविज़न के जैसे दिखता है। A monitor look like a look like a television, वो टेलीविज़न के जैसे दिखता है, ठीक है। अब सीपीयू क्या होता है? ये है आपका सीपीयू जो ये ब्लैक कलर का है, ठीक है। CPU central processing unit. CPU का फुल फॉर्म कोई पूछे क्या होता है बाबू तो आप बताओगे central processing unit is the main is the brain of computer. ये क्या होता है? Computer का ब्रेन होता है। It is the most important part of computer. ये Computer का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। It carries out our instruction. ये क्या करता है? Instruction, it carries out our instruction. ये क्या करता है? आवर इंस्ट्रक्शन को सॉल्व सॉल्व कर सकता है, सॉल्व प्रॉब्लम्स। क्या करता है? इंस्ट्रक्शन को प्रॉब्लम सॉल्व करता है। CPU help us the computer to remember things. क्या होता है? Computer सारी चीज़ इसमें क्या करता है? स्टोर रहता है, ठीक है।
अब उसके बाद देखिए माउस। माउस क्या होता है? Mouse is an output device. Mouse भी क्या है? आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। That was invented by Douglas Engelbart. इसको क्या, इसको कौन बनाया था? तो डगलस एंजलबर्ट्स बनाए थे। It is also called pointing device. इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पॉइंटिंग डिवाइस भी बोलते हैं माउस को। Which is use to point the things. ये क्या करता है? थिंग्स को कहाँ पे क्या यूज करना है वो वहाँ पे पॉइंट ऐसे दिखाता है। आप लोग देखे हैं ना, एरो ऐसे दिखाता है वो Computer पे, ठीक है। On the monitor screen when we move the mouse, जब हम माउस को मूव करते हैं, घुमाते हैं, an arrow on the computer, तो Computer पे क्या आ जाता है? ऐसे एरो आ जाता है। Screen also move the same direction. जैसे जैसे माउस को घुमाएंगे उधर उधर ही क्या होता है, वो जो ये एरो रहता है वो घूमता रहता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए क्या है, ये दिया हुआ है कि a mouse help us to draw picture and play games. क्या करते हैं, माउस के हेल्प से हम लोग पिक्चर भी ड्रॉ कर सकते हैं और गेम्स भी खेल सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए अब कीबोर्ड क्या होता है उसको हम लोग पढ़े। कीबोर्ड ये होता है कीबोर्ड जिसमें बहुत सारे बटन्स होते हैं, जिसका अलग-अलग कार्य होता है। The keyboard is one of the main input device. Keyboard भी क्या है, एक मेन इनपुट डिवाइस है यूज इन अ Computer, जो कि Computer पे यूज्ड होता है। It is use to enter text. ये क्या करता है, मैसेज के लिए यूज होता है, एंड न्यूमेरिक डाटा, और न्यूमेरिक डाटा यानी कि one two three in the computer system. Computer system में it has many small buttons called keys. इसमें बहुत सारे स्मॉल बटन होते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कीज बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए a standard keyboard है one four one zero four की। एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में कितने होते हैं कीज, तो वन जीरो फोर यानी कि वन हंड्रेड फोर क्या होते हैं, की होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए उसमें एक आता है speaker. A speaker is an output device. Speaker क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है which is often use to listen music and sound. इससे क्या कर सकते हैं हम लोग, लिसन क्या कर सकते हैं, म्यूजिक एंड साउंड्स को सुन सकते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए ए माइक्रोफोन, यहाँ पे लिखा हुआ है a microphone is use to record our voice. Microphone से क्या करते हैं हम अपने वॉइस को रिकॉर्ड करते हैं and different sounds into the computer, और Computer का अलग-अलग साउंड्स हम लोग क्या करते हैं, देखते हैं, अलग-अलग साउंड निकलता है। अब देखिए उसके बाद आता है UPS. UPS stand for uninterrupted power supply. इसको बोलते हैं, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, uninterrupted power supply. It supplies continuous current. ये क्या करता है, कंटिन्यूअस करंट सप्लाई करता है to the computer, computer system में when power supply is lost. जब पावर क्या होता है, कट जाता है, ठीक है।
अब प्रिंटर, प्रिंटर देखते हैं जिससे आप लोग क्या करते हैं, फोटो कॉपी निकालते हैं। देखिए, a printer is use to print the text और पिक्चर ऑन पेपर। हम लोग क्या करते हैं, इससे प्रिंटर से टेक्स्ट निकालते हैं, पिक्चर्स निकालते हैं और पेपर निकालते हैं, ठीक है। The printed copy on paper is called the hard copy. जो पेपर इसमें जो निकलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हार्ड कॉपी बोलते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका Computer कुछ पार्ट्स के बारे में। जल्दी जल्दी इसको रिवाइज कर लेते हैं। A monitor is a visual display unit. Monitor को हम लोग क्या बोलते हैं, विजुअल डिस्प्ले यूनिट बोलते हैं, जिसको आप लोग बोलते हैं V D U. A monitor is an output device. Monitor output device है that display the work done on computer, जो कि वर्क किया जाता है Computer पे, ठीक है। The central processing unit is the brain of computer. Central processing unit क्या होता है, Computer का ब्रेन होता है। The keyboard is one of the main input device. Keyboard क्या होता है, एक मेन इनपुट डिवाइस है जो कि क्या होता है, Computer में यूज होता है। अब यहाँ पे देखिए, the printed copy on paper is called the hard. जो प्रिंटर से कॉपी निकलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हार्ड कॉपी बोलते हैं। UPS supply the continuous current. UPS क्या करता है, सब कंटिन्यूअस करंट सप्लाई करता है Computer सिस्टम में, ठीक है। तो ये रहा आपके Computer के कुछ पार्ट्स, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से इसको समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है, और ध्यान से देखिएगा वीडियोस को तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। Okay, thank you.